Hello everyone, welcome back to the Ideal Expert channel. तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Quiz Application के बारे में। मैं आपको Quiz Application शो करूंगा कि हमारा Quiz Application कैसा है। तो मैं सबसे पहले अपने ऐप को ओपन करता हूं। तो आप देख सकते हो यहाँ पे जो क्विज ऐप्स दिखाई दे रहा है यही हमारा ऐप है एंड इसका लोगो ऐसे रहेगा क्विज का। तो मैं इस पे जैसे क्लिक करता हूँ तो हमारे सामने स्प्लैश स्क्रीन ओपन हो जाएगी। तो आप देख सकते हो अभी हमारे सामने स्प्लैश स्क्रीन ओपन हो चुकी है, quiz here powered by Ideal Expert. And जैसे हमारी स्प्लैश स्क्रीन एंड हो जाती है हम होम एक्टिविटी में आ जाएंगे। हम सबसे पहले नेविगेशन ड्रॉअर पे क्लिक करते हैं, ये जो आपको थ्री डॉट दिखाई दे रही है हम इस पे क्लिक करते हैं। तो जैसे हम इस पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमारा ऐप का लोगो भी शो हो रहा है, यहाँ पे ऐप नेम भी शो हो रहा है एंड यहाँ पे जीमेल आईडी भी हमारी शो हो रही है। एंड इस ऐप का privacy policy and terms and condition भी हमने यहाँ पे प्रोवाइड कर दिया है। अगर आप प्ले स्टोर पे अपलोड करते हैं तो सबसे मैंडेटरी है privacy policy and terms and condition का पेज। तो मैं कोई भी इन दोनों में से एक ओपन करके आपको दिखा देता हूँ। हम प्राइवेसी पॉलिसी पे क्लिक करते हैं एंड जैसे हम प्राइवेसी पॉलिसी पे क्लिक करते हैं तो हम ब्राउजर में रिडायरेक्ट हो जाएंगे, क्योंकि यहाँ पे हमने इसकी लिंक डायरेक्ट पेस्ट कर दी है। ओके, तो अभी हम चलते जाते हैं हमारे ऐप में एंड सेम आप देख सकते हो नीचे में आपको दिखाई दे रहा होगा रेट एंड शेयर का। तो जैसे हम रेट पे क्लिक करेंगे तो हमारे सामने app market and Google Play Store का ओपन हो जाएगा। आप जैसे इस पे क्लिक करोगे तो आप यहाँ से आप रेट भी कर सकते हो, बट जब तक हमारा ऐप गूगल प्ले स्टोर पे अपलोड नहीं होता तब तक हम इसको रेट नहीं कर सकते। ओके, अभी हम शेयर पे क्लिक करेंगे तो जैसे हम शेयर पे क्लिक करेंगे तो हमारे सामने काफ़ी सोशल मीडिया के ऑप्शन ओपन हो जाएंगे। आप किसी में भी इसको शेयर कर सकते हो। ओके, तो अभी मैं इसको फिलहाल कैंसिल कर देता हूँ एंड इसको मैं अभी अगेन इसको नेविगेशन ड्रॉअर को क्लोज कर देता हूँ। आप देख सकते हो यहाँ पे हम होम एक्टिविटी में अभी है। तो यहाँ पे अच्छे से एक हमने इमेज इंप्लीमेंट की है ये वाली and coding start a new journey यहाँ पे अच्छे से शो कर दिया टेक्स्ट से। यहाँ पे आप देख सकते हो C, C plus plus, Python, H T M L, Kotlin, C sharp. तो इसकी जगह आप खुद का कोई भी सब्जेक्ट का नेम भी लिख सकते हो, जैसे मैथ, इंग्लिश, ऐसे डिफरेंट डिफरेंट आप क्विज क्रिएट कर सकते हो। तो मैं अभी सबसे पहले सी पे क्लिक करके दिखा देता हूँ कि हमारा क्विज ऐप कैसा रहेगा। तो जैसे हम सी पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हो यहाँ पे अभी शो हो रहा है welcome to C quiz and जैसे ये एंड हो जाती है हमारे यहाँ पे ऑप्शन शो हो रहा है जो कि हमारा एमसीक्यू पैटर्न है। ओके, तो यहाँ पे हमें टॉप में दिखाई दे रहा होगा सी क्विज। ओके, एंड यहाँ से अभी हम कोई भी चार में से कोई भी ऑप्शन को सिलेक्ट कर देते हैं, हम आइडेंटिफायर्स पे क्लिक कर देते हैं क्योंकि ये ऑप्शन प्रॉपर है एंड नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे। जैसे हम नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हो यह प्रॉपर रन हो रहा है। ओके, एंड इनमें से अगेन चार में से मैं कोई भी ऑप्शन सिलेक्ट कर देता हूँ, जैसे कि मैं थर्टी टू पे क्लिक कर देता हूँ एंड नेक्स्ट पे क्लिक कर देता हूँ। मीन्स यहाँ पे ये प्रॉपरली वर्क कर रहा है। एंड ऊपर में आपको सी क्वेश्चन जो हमें जो भी होम एक्टिविटी में हमने स्टार्टिंग में लिखा था सी क्वेश्चन, वही यहाँ पे शो हो रहा है टाइटल में। यहाँ पे बैक का भी ऑप्शन है एंड यहाँ पे ऊपर में आपको टाइमर शो हो रहा होगा। तो मैं इसको भी टाइमर को एंड होने देता हूँ। हम देखते हैं कि टाइमर एंड होने पे क्या होता है। तो आप देख सकते हो अभी हमारा टाइमर एंड हो चुका है, इसलिए यहाँ पे शो हो रहा है oops time out, try again. जैसे हम ट्राई अगेन पे क्लिक करेंगे, अगेन यहाँ पे सी क्वेश्चन पहले से स्टार्ट हो जाएंगे। ओके, तो यहाँ से हम कोई भी सिलेक्ट कर देते हैं local, okay and identifiers, next, and कोई भी इसमें से सिलेक्ट कर लो आप 32 एंड अभी हम नेक्स्ट नेक्स्ट जैसे करेंगे हमारे क्वेश्चन अटेम्प्ट होते जाएंगे। ओके, एंड ये जो क्वेश्चन आ रहे हैं ये डायरेक्ट Firebase से कनेक्शन है, मीन्स ये डायरेक्ट ऑनलाइन हम इसको क्वेश्चन को एडिट एंड अपलोड कर सकते हो। ओके, अभी मैं डायरेक्ट क्विट पे क्लिक कर देता हूँ। तो जैसे मैं क्विट पे क्लिक करूंगा तो यहाँ पे हमारे सामने एक्टिविटी ओपन हो जाएगी। Correct answer 3, final score 3। Okay, means आप समझ ही गए होंगे कि जितने भी हमने स्कोर किया मीन्स हमारे करेक्ट 3 ऑप्शन थे, इसलिए यहाँ पे करेक्ट आंसर 3 शो हो रहा है। अगर रॉन्ग जो भी रहेंगे हमारे यहाँ पे शो हो गए एंड यहाँ पे हमारा प्रोग्रेस डायलॉग भी शो हो जाएगा। तो अभी मैं रिस्टार्ट पे क्लिक कर देता हूँ। तो जैसे हम रिस्टार्ट पे क्लिक करेंगे तो हमारे सामने सभी यहाँ पे ऑप्शन ओपन हो जाएंगे, जो भी हमारा होम एक्टिविटी रहेगा C, C plus plus, Python, H T M L, Kotlin and C sharp का। ओके, तो सेम जैसे हमने सी के लिए देखा वही सभी के लिए है, C plus plus, Python, H T M L, Kotlin and C sharp के लिए भी सेम ऑप्शन रहेगा क्विज का। जैसे हम इस पे क्लिक करेंगे तो welcome to C quiz, C plus plus quiz ये ओपन हो जाएगा। इसके बाद हमारे सामने जो भी एमसीक्यू पैटर्न रहेगा 4 ऑप्शन ओपन हो जाएगा, टाइमर भी शो हो जाएगा एंड जो भी क्वेश्चन रहेगा वो डायरेक्ट Firebase से कनेक्शन रहेगा। मीन्स ये सब हम ऑनलाइन ही एडिट कर सकते हैं। ओके, तो आई होप गाइज अभी ये आपको Quiz Application कंप्लीटली समझ में आया होगा। अगर इस Quiz Application को आपको क्रिएट करना है तो मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर प्रोवाइड कर दूंगा, उससे आप कांटेक्ट कर सकते हो मुझसे एंड ये एप्लीकेशन मैं आपको क्रिएट करके दे दूंगा। तो अभी हम कॉस्ट की बात करते हैं। ये एप्लीकेशन का कॉस्ट है 5000। अगर आपको इसका Source Code चाहिए सिर्फ तो इसका कॉस्ट रहेगा 4000। और ये ध्यान में रखना ये जो ऐप है वो कम्प्लीटली ऑनलाइन है, मीन्स आप Firebase से इसको कम्प्लीटली कंट्रोल कर सकते हो, डिलीट भी कर सकते हो, कोई भी एमसीक्यू को एडिट भी कर सकते हो। तो आई होप अभी आपको कम्प्लीटली इस Quiz Application के बारे में समझ में आया होगा। और ये आपको ध्यान में रखना है ये कम्प्लीटली यूनिक एप्लीकेशन है, तो आप इसको अगर प्ले स्टोर में भी अपलोड करते हो तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं जाएगी। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को जल्दी से लाइक कर दो, हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तो मिलते हैं अगले नए वीडियो में नए वीडियो के साथ, तो तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।